प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी ने कहा है कि पंचायती राज दिवस ग्रामीर भारत के पुनरविकास की प्रतिग्या के प्रतिखुद को फिर से समर्पित करने का एक अवसर है। उन्होंने कहा कि यह हमारे ग्राम पंचायतों के असाधरन कारियों को मान्यता देने और उनकी सरहना करने का दिन है। तमबंदित राज़ों के मुख्य मंत्रियों और पंचायती राज मंत्रियों ने भी इस कारिक्रम में भाग लिया। इस दोरान प्रधान मंत्री ने जोर दे कर कहा कि यह हमारी जिम्मेदारी है कि इस कठिन समय में कोई भी परिवार भूखा न रहे। उन्होंने बताया कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना की तहट प्रत्य गरीब व्यक्ति को मई और जून के महीनों में मुफ्त राशन मिलेगा। इस योजना से 80 करोड लाभार्थी लाभानवित होंगे और केंद सरकार इस योजना पर 26,000 करोड रुपए से अधिक खर्च कर रही है। प्रधान मंत्री ने उन 6 राजियों में स्वामित्व योजना के प्रभाव को रेखांकित किया जहां इसे केवल एक वर्ष के भीतर शुरू किया गया। इस योजना के तहट पूरे गाउं की संपत्यों का ड्रोन द्वारा सर्वेक्षन किया जाता है और संपत्य मालिकों को संपत्य कार्ड वित्रित किये जाते हैं। आज 5000 से थी गाउं में 4,09,000 लोगों को ऐसे इस संपत्य कार्ड दिये गया। प्रधान मंत्री ने आने वाले दिनों में स्वतंत्रता के 75 वे वर्ष में प्रवेश का उलेख करते हुए पंचायतों को विभिन चुनावतियों के बावजूद विकास के पहिये को आगे बढ़ाते रहने के लिए कहा है।